जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। भारत को उन्नीस सौ तिरासी में पहला वर्ल्ड कप जिताने वाले Kapil Dev आज की डेट में जब भी कोई बात करते हैं तो उनको लोग ध्यान से सुनना पसंद करते हैं, क्योंकि जानते हैं ये इतने दिग्गज क्रिकेटर रह चुके हैं, इतना एक्सपीरियंस है इनके पास, इतनी तरह के फील्ड में ये हाथ आजमा चुके हैं कि कुछ भी बोलेंगे तो कुछ सही ही बोलेंगे। ऐसे में यदि आप Kapil Dev के मुंह से केले बेचने या अंडे का ठेला लगाने की बात सुनेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपके मन में एक बात को ये ज़रूर आएगा कि यार हो सकता है कि ये मतलब बिजनेस को लेकर कोई बात कर रहे हो। लेकिन अगर हम लोग मोटे तौर पर बात करें तो अभी एक मंच पे जब उन्होंने केले और अंडे का ठेला लगाने की बात करी तो ये कोई बिजनेस के बारे में बात नहीं कर रहे थे, बल्कि ये भारत के, भारतीय टीम के उन खिलाड़ियों के ऊपर तंज कस रहे थे जो कि बार-बार ये कहते हुए रिस्क ले लेते हैं कि भैया क्रिकेट जो है बहुत ज़्यादा हो रहा है। दरअसल Kapil Dev का ये कहना है कि हम इस देश में रहते हैं जहाँ पर कि 100 करोड़ से भी ज़्यादा की जनसंख्या है। ऐसे में यदि आप भारत के टॉप 11 खिलाड़ियों में से एक हैं जिनको कि देश की तरफ से खेलने का मौका मिल रहा है, तो आप ये नहीं बोल सकते बार-बार कि हमको अब आराम चाहिए, हमको अब आराम चाहिए, क्योंकि कई सारे लोग हैं जो कि लाइन में लगे हुए हैं और फिर यदि उसने किसी ने अच्छा प्रदर्शन कर दिया तो फिर आपका टिकट कट सकता है। तो ऐसे में जब तक आप भारत के लिए खेल रहे हैं तब तक आपको भारत के लिए खेलना चाहिए, ना कि ये कहते हुए कि भैया हमको तो आराम चाहिए तो हम 2 सीरीज खेलेंगे और 3 नहीं खेलेंगे। और अगर ऐसा है, जो कि मैं पर्सनली बोल रहा हूँ, अगर ऐसा है कि वाकई में इनको इतनी छुट्टी चाहिए तो भाई 2 महीने की गर्मियों की छुट्टी में जब IPL चलता है तब छुट्टी ले ले, लेकिन तब तो फिर पैसा बोलता है। उन्नीस सौ तिरासी की विश्व कप विजेता टीम के कप्तान रहे Kapil Dev ने प्रेशर का रोना रोने वाले खिलाड़ियों को काफी फटकार लगाई। उन्होंने कहा कि जो खिलाड़ी दबाव नहीं झेल सकते उन्हें केले और अंडे की दुकान लगानी चाहिए, उन्हें किसी ने क्रिकेट खेलने के लिए मजबूर नहीं किया। कोलकाता में एक कार्यक्रम के दौरान Kapil Dev ने टिप्पणी करी। उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों को खेल का आनंद लेना चाहिए, एक खिलाड़ी को देश का प्रतिनिधित्व करते हुए गर्व होना चाहिए, ना कि दबाव महसूस करना चाहिए। उन्होंने कहा कि मैंने सुना है कि खिलाड़ी आजकल IPL खेलने की वजह से प्रेशर में। दबाव एक बहुत ही सामान्य शब्द है, कॉमन सा शब्द है। ऐसे में दबाव महसूस करने वाले खिलाड़ियों से कहूंगा कि वो क्रिकेट ना खेलें, उनको किसी ने क्रिकेट खेलने के लिए मजबूर नहीं किया। जब आप इतने बड़े लेवल पर आकर क्रिकेट खेलते हैं तो दबाव और कंपटीशन तो रहेगा ही, आपकी प्रशंसा और आलोचना दोनों होगी। यदि आप आलोचना नहीं सह सकते तो फिर आपको खेलना छोड़ देना चाहिए। team india के पूर्व कप्तान रहे Kapil Dev ने कहा कि प्रेशर एक अमेरिकी शब्द है, अगर आप काम नहीं करना चाहते तो क्या करें, क्या कोई आपको मजबूर कर रहा है? जाकर केले की दुकान लगाओ, अंडे बेचो, आपको मौका मिला है तो आप इसे दबाव के रूप में आखिर क्यों ले रहे हैं? कपिल ने कहा कि 100 करोड़ से भी अधिक आबादी वाले देश में आपको देश का रिप्रेजेंटेटिव करने का मौका मिला है और आप दबाव में जा रहे हैं, ये आखिर कैसे हो सकता है? जिन खिलाड़ियों को team india में खेलने का मौका मिला है उन्हें खुद को भाग्यशाली समझना चाहिए, क्योंकि आपको लोगों का भरपूर प्यार मिल रहा है और हर किसी को ये खुशी नसीब नहीं होती। आपको बता दें कि Virat Kohli समेत कई खिलाड़ियों ने हाल के दिनों में अपने मेंटल हेल्थ को लेकर अनुभव साझा किए। कोहली ने एक इंटरव्यू में कहा था कि एक समय में मानसिक रूप से कमजोर महसूस कर रहे थे। उन्होंने कहा था कि लोगों से भरे कमरे में भी उन्हें अकेलापन सा लगता था। कोहली ने एशिया कप मुकाबले से पहले क्रिकेट से करीब एक महीने का ब्रेक लिया था और इस ब्रेक में उन्होंने बल्ला भी नहीं छुआ था। हालांकि ब्रेक से वापस आने के बाद कोहली का प्रदर्शन ठीक-ठाक रहा है, लेकिन हाल के दिनों में team india बड़े मुकाबलों और प्रेशर मैचों में आसानी से हार रही।
एशिया कप के बाद हाल ही में संपन्न हुए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी भारतीय टीम का प्रदर्शन एवरेज ही रहा। फेवरेट मानी जाने वाली टीम फाइनल तक में नहीं पहुंच सकी, जिसके बाद से भारतीय क्रिकेटरों को आलोचना का लगातार सामना करना पड़ रहा है। और इसी वजह से इस समय Kapil Dev ने भी ये बात कही है कि भाई अगर आपको इतना ही आराम करना है तो फिर आपको जाकर कुछ और काम ढूंढ लेना चाहिए, क्योंकि क्रिकेट खेलना आपके बस की बात नहीं है। एक चीज़ तो सरासर क्लियर हो चुकी है। आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में? क्या वाकई में क्रिकेटर अंडे का ठेला लगा पाएंगे या फिर केले बेच पाएंगे? क्योंकि ये काम तो ऐसा होता है जिसको देखकर किसी के भी होश फाख्ते हो जाएंगे। क्या कहना है आप लोगों का, कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरी वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।